नमस्कार साथियों बहुत सारे लोगों के बरबस कॉमेंट आते हैं कि सर आप स्टार्टिंग में को नले नापी और पॉडी की वीडियो बनाते हैं लेकिन जो व्यक्ति ठीक होके जाते हैं उनकी वीडियो बनाना भी बहुत जरूरी है दोस्तों बहुत सारी लोग ठीक होने के बाद ऐसा कहते हैं कि सर अब हम ठीक हो चुके हैं हमारे से अलग किसी से रेव्यू ले ले लेना कोई दूसरा व्यक्ति आपको रेव्यू दे देगा और वो थोड़ा सा हैजिटर्ट फिल करते हैं रेव्यू देने में लेकिन आज इस वीडियो के अगर आप प्रॉपर रेव्यू देखेंगे और इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि जो व्यक्ति साल, दो साल, चार साल, दस साल से नले, नाभी, आईबियस, कॉड़ी, कैस्टिक प्रॉलम, एसिडिटी, कॉंसी बेशन इन सारी समस्याओं से ग्रसित हैं या फेस कर रहे हैं या बहुत मुश्किल में हैं वो व्यक्ति पहुत आसाली से यानि पहुत इज़ी बेशे धीबो सकते हैं दोस्तों, आज अपने साथ हैं अंकित कुमार अंकित कुमार जी की एज मात्र 25 बर्स है और पिछले 10 साल से नाभी की समस्या, नले की समस्या, भूक ना लगना, गैस्रिक प्रोलम, ग्लोटिंग, एसिडिटी पूरी बॉडी में वीक्नेस क्योंकि वेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ रह गया है 38-40 रह गया था जिसकी वज़े से पूरी बॉडी में पेंड भी होता था और वीक्नेस भी फिलोती थी यूडी अपकी बहुत मेजर समस्या थी, कुछ भी खाते थे पचता नहीं था बिल्कुल भी ये हमारे पास 30 तारीक को दिल्ली में ही छावला गाओं नजबगर से आई तो 30 तारीक से लेके आज 6 तारीक तक आल्मोस इनके 6 ट्रीटमेंट हुए हैं और 6 ट्रीटमेंट के बाद और नहीं आजाके मेरे को पुछा है कि अब मेरे को आने की जरुवत है क्या क्योंकि उनकी समस्या जो है वो आल्मोस हंडर्ड परसेंट खतम है एक बार वो खुद आपको बताएंगे कि जब वो आयए टेक पेट कैसा रहता था बिल्कुल एक्तम पत्तर की तरह और अभी क्या फील कर रहे हैं खाना का रहे हैं तो डाइजस्ट हो रहा है या नहीं हो रहा गैस बन रही है क्या या जो भी समस्या हो रही है वो एक बार आपको सारा कुछ किलियर बताएंगे कि जब मैं आया था तब मैं कैसा था और आज छे दिन के बाद मैं क्या फ्रीक कर रहा है जीज़र जब आया रहन है तो इसके मेरा बेट इन ताइड रहा है ताइड साइड और लिए खाके और नावी को छूटे ही हल्का सा प्रक्रिफना उतार प्रेंग प्रेंगा और त्रीट्रिटमेंट या लोगे तो अब कहीं हुँई पूलन अकडन पर नहीं है और भूंक भी लगती है और इसके अलाबा ना भी अपसेट है पूरी तरह से ठीक है तो मतलब कैसा फील कर रहे है अच्छा लग रहे है अच्छा लग रहे है साथियों ये एक ऐसी समस्या है जो पूरी तरह से ठीक हो जाती है किसी भी व्यक्ति को थोड़ा सा कम टाइम लग सकता है किसी व्यक्ति को थोड़ा ज्यादा टाइम लग सकता है फरक सरफ इतना होता है लेकिन ये समस्या पूरी तरह से यानि सो प्रतिसक हंडेड परसेंट ठ भी किया है धन्यवाद